राम राम किसान भाइयों, मेरा नाम नरेंद्र कुमार यादव। किसान भाइयों, मैं आपको आज टमाटर की फसल में लगने वाले अगेती व पछेती झुलसा के बारे में जानकारी दूँगा। किसान भाइयों, यदि आप टमाटर की खेती करते हैं तो किसान भाइयों, आपने अक्सर देखा होगा कि जब टमाटर की पत्तियों पर काले दाग धब्बे बनने लगते हैं। किसान भाइयों, जब काले दाग धब्बे बनने लगते हैं तो जब ये धब्बे हल्के फुल्के होते हैं तो इसे बहुत छोटे छोटे दिखाई देते हैं तो इसे अगेती झुलसा के नाम से जाना जाता है। किसान भाइयों, आपको मैं बताना चाहता हूँ कि यदि आपकी फसल में अगेती झुलसा का प्रकोप हो रहा है, जैसे कि उनकी पत्तियों पर छोटे छोटे काले दाग धब्बे बनने लगते हैं तो आपको मालूम हो जाएगा कि हाँ, इसमें झुलसा का प्रकोप हो रहा है। इसकी रोकथाम के लिए किसान भाइयों, आपको सर्वप्रथम यूपीएल कंपनी का साफ, यूपीएल कंपनी का साफ किसान भाइयों, आप इसका उपयोग कर सकते हैं। 25 से 30 ग्राम प्रति 15 लीटर पानी में इसको डालकर रोका जा सकता है। उसके बाद में किसान भाइयों, यदि आपकी फसलों में बहुत ज़्यादा तेज़ झुलसा नहीं लगा है, हल्का फुल्का दिखाई दे रहा है, तो आप किसान भाइयों Antracol, जो कि Bayer_Crop_Science कंपनी का आता है, इसका उपयोग भी आप कर सकते हैं। आपको मार्केट में आपके नज़दीकी कीटनाशक दुकानों पर आपको आसानी से मिल जाएगा। इसकी मात्रा किसान भाइयों 25 से 30 ग्राम प्रति 15 लीटर पानी के लिए होती है। यदि किसान भाइयों आपका झुलसा इससे भी नहीं कंट्रोल हो रहा है तो आप किसान भाइयों उसके बाद में आप रिडोमिल गोल्ड, सिंजेंटा कंपनी का रिडोमिल गोल्ड आता है, जो मार्केट में आपको आसानी से बीज भंडार की दुकानों पर मिल जाएगा। इसका उपयोग आप कर सकते हैं। इसका उपयोग 25 से 30 ग्राम प्रति 15 लीटर पानी में घोल मिलाकर खड़ी फसल पर स्प्रे करना होता है। किसान भाइयों, यदि आपको रिडोमिल नहीं मिल पाता है तो आप टाटा रैलीज कंपनी का टाटा मास्टर जो कि आता है, उसका उपयोग आप कर सकते हैं। इसकी मात्रा 25 से 30 ग्राम प्रति 15 लीटर टंकी में इसका घोल बनाकर आप छिड़काव कर सकते हैं। इसका छिड़काव किसान भाइयों प्रत्येक 10 दिन पर करना चाहिए। किसान भाइयों, जब अगेती झुलसा कंट्रोल नहीं हो पाता है, इसकी रोकथाम नहीं हो पाती है, तो किसान भाइयों हम इसमें पछेती झुलसा का प्रकोप होने लगता है और इसकी रोकथाम के लिए आपको Bayer crop science private limited company का मेलोडी डियो के नाम से जो दवा आती है आपके मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। ये पछेती झुलसा में बहुत ही बढ़िया काम करती है। इसकी मात्रा 40 से 50 ग्राम प्रति टंकी यानी कि 15 लीटर पानी के लिए 40 से 50 ग्राम डालकर धुलाई करनी चाहिए। किसान भाइयों, यदि पछेती झुलसा बहुत ही व्यापक रूप ले चुका है और इन सभी दवाओं से इसकी रोकथाम नहीं हो पा रही है तो आप बायर कंपनी का जो कि नेटिवो के नाम से आती है उसका उपयोग आप कर सकते हैं।
इसकी मात, प्रयोग मात्रा है 10 से 12 ग्राम प्रति 15 लीटर पानी के लिए। किसान भाइयों, आप इसका इस्तेमाल करके झुलसा को रोक सकते हैं। किसान भाइयों, जब फसलों में अगेती या पछेती झुलसा का प्रकोप बहुत ज़्यादा हो जाता है तो फसलों में, फसलों की पत्तियाँ, उनकी शाखाओं की पत्तियाँ स्वतः सूख कर नीचे गिर जाती हैं। किसान भाइयों, इसकी पौधों में फुटाव के लिए आप सिप्टान टेन एल, जो कि ईसा एग्रो कंपनी का आता है, 25 से 30 एम एल प्रति 15 लीटर पानी में इसका स्प्रे कर सकते हैं। उसके बाद किसान भाइयों, फूल, फल एवं कल्लों के फुटाव के लिए आप सुमिटोमो केमिकल्स कंपनी का प्रोजिप के नाम से आता है। इसमें सूखी एक ग्राम जिब्रेलिक एसिड पाई जाती है पचानवे परसेंट, जो कि बहुत ही फसलों में फुटाव के लिए बहुत ही अच्छी और लाभदायक मानी जाती है। इसके उपयोग से किसान भाइयों, फस, आपकी फसलों में कल्ले का फुटाव, फूलों में वृद्धि और कई जानकारियाँ शामिल होती हैं। किसान भाइयों, ये चैनल आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।